दोस्तों अगर आप क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट और आपका इंटरमीडिएट का सत्र 2023 से 25 और इंटर का फाइनल एग्जाम 2025 में देने वाले हैं तो आपके लिए काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। इलेवेंथ क्लास का रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया गया है। वैसे तमाम स्टूडेंट के लिए जो इंटर का फाइनल एग्जाम 2025 में देने वाले हैं, तो अगर आप भी 2025 में इंटर का फाइनल एग्जाम देने वाले हैं तो आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन है वो फिर से शुरू कर दिया गया है। तो किस प्रकार से आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाना है, इसके लिए डेट कब से कब तक रखा गया है, इसके लिए कौन कौन सा गाइडलाइन जारी किया गया है, उसके रिगार्डिंग संपूर्ण जानकारी आज के हम इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए बिना देरी के आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर अभी तक आप हमारे व्हाट्सअप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो हमारे व्हाट्सअप चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप हमारे व्हाट्सअप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारा टॉपिक ऐसा होता है जिस टॉपिक पर वीडियो नहीं आ पाता है तो उसकी जानकारी हम अपने व्हाट्सअप चैनल के माध्यम से आप तक प्रोवाइड कर देते हैं। तो अगर आप व्हाट्सअप चैनल से जुड़े रहेंगे तो आपको जो हर एक अपडेट की जानकारी सबसे पहले मिल जाएगी। अब चलिए हम बात कर लेते हैं कि आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन का डेट है वो कब से कब तक रखा गया है, किस प्रकार से आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है, इसके लिए कौन कौन सा गाइडलाइन रखा गया है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिस नोटिफिकेशन में यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे ऊपर में बताया गया है, सत्र 2023 से 25 में मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में इंटरमीडिएट ग्यारहवीं कक्षा में नामांकित नियमित कोटि के विद्यार्थियों के लिए एवं स्वतंत्र कोटि के विद्यार्थियों के लिए सूचीकरण अनुमति आवेदन भरे जाने एवं शुल्क जमा करने के संबंध में आवश्यक सूचना जारी किया गया है। अब देखिए यहाँ पर नीचे में क्या बताया गया है उसकी जानकारी समझ लीजिए। तो यहाँ पर बताया गया है, समिति की विज्ञप्ति संख्या पी आर तीन सौ सत्ताईस दो हजार तेईस दिनांक बीस नौ दो हजार तेईस के माध्यम से सत्र 2023 से 25 के अध्ययनरत विद्यार्थियों का इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2025 में सम्मिलित होने हेतु ऑनलाइन सूचीकरण अनुमति आवेदन संबंधित शिक्षण संस्थान के प्रधान के माध्यम से भरने हेतु दिनांक बीस नौ दो हजार तेईस से ग्यारह दस दो हजार तेईस तक की अवधि निर्धारित की गई थी, जिसे अपरिहार्य कारणों से स्थगित करते हुए तत्संबंधित सूचना समिति की विज्ञप्ति संख्या पी आर तीन सौ अड़तीस दो हजार तेईस दिनांक चौबीस नौ दो हजार तेईस के माध्यम से प्रसारित की गई थी। एतद द्वारा राज्य के प्लस टू स्तर की शिक्षा प्रदान करने वाले मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों के प्रधान संबंधित विद्यार्थी, उनके अभिभावक, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, माध्यमिक शिक्षा तथा जिला शिक्षा पदाधिकारी को सूचित किया जाता है कि इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2025 में सम्मिलित होने हेतु सत्र 2023 से 25 में नामांकित नियमित एवं स्वतंत्र कोटि के विद्यार्थियों का सूचीकरण आवेदन अनुमति आवेदन ऑनलाइन माध्यम से भरे जाने हेतु दिनांक चौबीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से पंद्रह ग्यारह दो हज़ार तेईस तक अवधि निर्धारित की गई है। इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा सत्र 2023 से 25 के लिए मान्यता प्राप्त प्लस टू विद्यालय महाविद्यालय में ग्यारहवीं कक्षा में विधिवत नामांकित नियमित कोटि के सभी संकायों के विद्यार्थियों तथा स्वतंत्र कोटि के मात्र कला व वाणिज्य संकायों के विद्यार्थियों का उक्त सत्र की परीक्षा 2025 में सम्मिलित होने हेतु ऑनलाइन सूचीकरण अनुमति आवेदन संबंधित शिक्षण संस्थान के प्रधान के माध्यम से भरा जाएगा तथा निर्धारित शुल्क जमा किया जाएगा। उक्त हेतु समिति के पोर्टल पर दो अलग अलग प्रकार के सूचीकरण आवेदन प्रपत्र अपलोड किए गए हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पर साफ तौर पर बताया गया है कि इससे पहले जो है आप लोगों को रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया बीस नौ दो हज़ार तेईस से ग्यारह दस दो हज़ार तेईस तक शुरू किया गया था, जिसके लिए जो है चौबीस नौ दो हज़ार तेईस को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके इसे स्थगित कर दिया गया था। जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि लगभग तीन से चार दिन जो है आप लोगों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चला हुआ था, उसके बाद बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा इसे स्थगित कर दिया गया था। अब यहाँ पर फिर से इलेवेंथ क्लास का रजिस्ट्रेशन शुरू किया गया है, जो कि चौबीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस तक डेट रखा गया है। आप लोग जो है चौबीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस के बीच अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है कि आपके प्रधान के द्वारा जो है ये ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा, लेकिन आप लोगों को जो है ऑफलाइन फॉर्म भरना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है नियमित कोटि के विद्यार्थियों के लिए जो सूचीकरण आवेदन पर पत्र अपलोड किया गया है उसमें खंड ए एवं खंड बी है। खंड ए क्रमांक एक से सोलह तक विद्यार्थी का विवरण भरा हुआ है, जो ओ एफ एस एस प्रणाली से नामांकन हेतु उसके द्वारा दी गई सूचनाओं के आधार पर है। उसमें विद्यार्थी द्वारा छेड़छाड़ परिवर्तन नहीं किया जाना है। विद्यार्थी द्वारा मात्र खंड बी में क्रमांक सत्रह से तैंतीस तक में अंकित विवरणों को अनिवार्य रूप से भरा जाना है। यानी कि दोस्तों आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म जारी किया गया है उसमें जो आप लोगों का खंड ए और खंड बी रहेगा। दो खंड में जो है इस फॉर्म को बांटा गया है। उसमें यहाँ पर आप देखेंगे तो खंड ए में जो है एक से सोलह तक का जो भी डिटेल्स है वो आपका पहले से भरा हुआ रहेगा और आपको सत्रह से तैंतीस तक का डिटेल्स भरना है। एक से सोलह तक के डिटेल्स में आपको किसी भी प्रकार का कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो स्वतंत्र कोटि के लिए बताया गया है, स्वतंत्र कोटि के विद्यार्थी के लिए जो सूचीकरण आवेदन पर पत्र अपलोड किया गया है उसमें विद्यार्थी द्वारा अनिवार्य रूप से सभी विवरणों को भरा जाना है। यानी कि दोस्तों जो भी स्वतंत्र कोटि के स्टूडेंट है उनको सारा डिटेल्स भरना होगा, उनका जो है यहाँ पर कोई भी डिटेल्स पहले से भरा हुआ नहीं रहेगा। और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है कि आप लोगों को जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है उसमें सारा डिटेल्स सही सही भरना है। अगर आप उसमें कोई भी डिटेल्स गलत भर देते हैं तो बाद में जो है उसको सुधार नहीं किया जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है खंड बी में क्रमांक सत्रह में विद्यार्थी का आधार नंबर अनिवार्य रूप से अंकित किया जाएगा। यदि विद्यार्थी का आधार कार्ड नंबर आवंटित नहीं हुआ है तो इस आशय की घोषणा क्रमांक अठारह में अनिवार्य रूप से की जाएगी। यानी कि दोस्तों आप लोगों को सत्रह नंबर कॉलम में अपना आधार नंबर फिलअप करना है और जिस स्टूडेंट के पास आधार कार्ड नहीं है वैसे स्टूडेंट को अठारह नंबर कॉलम में सिग्नेचर करना होगा। और जिस स्टूडेंट के पास आधार कार्ड है और वो अपना आधार नंबर फिलअप कर रहे हैं वैसे स्टूडेंट को अठारह नंबर कॉलम में सिग्नेचर नहीं करना है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है कि आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा जाएगा वो कुल सात स्टेप में भरा जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे पहले बताया गया है कि आपके स्कूल कॉलेज के जो प्रधानाध्यापक है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से लॉगिन करेंगे। उसके बाद जो है सभी स्टूडेंट का फॉर्म डाउनलोड करेंगे। फॉर्म डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर पेमेंट करना होगा, पेमेंट स्टेटस वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद फिल स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन फॉर्म होगा। यानी कि दोस्तों आप लोग जो है अपना registration form offline fill up करेंगे, उसको जो है यहाँ पर आपके प्रधानाध्यापक द्वारा ऑनलाइन फिलअप किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टूडेंट लिस्ट, यानी कि जितने भी स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन हुआ होगा उन सभी का यहाँ पर लिस्ट देखने को मिल जाएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर लॉग आउट करेंगे। तो ये जो प्रक्रिया है ये आपके स्कूल कॉलेज के प्रधानाध्यापक द्वारा किया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो किस स्टूडेंट के लिए कितना शुल्क रखा गया है वो भी जानकारी बताया गया है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे तो जो रेगुलर स्टूडेंट है उसके लिए यहाँ पर पाँच सौ पंद्रह रुपया रखा गया है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो जो स्वतंत्र कोटि के स्टूडेंट है उनके लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म फी जो है नौ सौ पंद्रह रुपया रखा गया है। नीचे में यहाँ पर आप देखेंगे तो जो दूसरे बोर्ड से पास होकर स्टूडेंट जो है बिहार बोर्ड में अपना एडमिशन लेते हैं उनके लिए यहाँ पर जो है जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके लिए यहाँ पर सात सौ पंद्रह रुपये का फी रखा गया है। और जो स्टूडेंट दूसरे बोर्ड से टेंथ का एग्जाम पास किए और स्वतंत्र कोटि के स्टूडेंट है बिहार बोर्ड से तो उनके लिए यहाँ पर ग्यारह सौ पंद्रह रुपये का फी रखा गया है। तो ये जो फी का जानकारी है ये जो है आपके स्कूल कॉलेज द्वारा निर्धारित किया जाता है। ये जो बिहार बोर्ड के ऑफिशियल जारी किया जाता है इसके अनुसार आपका स्कूल कॉलेज जो है फी नहीं लेता है, इससे जो है कहीं ना कहीं अधिक ही आपका स्कूल कॉलेज चार्ज करेगा। तो ये जो है आप अपनी स्कूल कॉलेज के रिगार्डिंग देख लीजिएगा कि आपके स्कूल कॉलेज में जो है कुल कितना फी इसके लिए लग रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोगों का रजिस्ट्रेशन होगा और आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन का डेट है वो चौबीस नवंबर दो हज़ार तेईस से पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस तक रखा गया है। तो आप लोग चौबीस नवंबर दो हज़ार तेईस से पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस तक अपना रजिस्ट्रेशन जो है हर हाल में करवा लीजिएगा। इसके बाद जो है हो सकता है कि कोई मौका नहीं दिया जाएगा, क्योंकि ये जो मौका आप लोगों को मिला है ये दोबारा मौका मिला है। इससे पहले जो है आप लोगों का एक बार डेट जारी किया गया था जिसे जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा ऑफिशियल स्थगित कर दिया गया था। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में इंटर एग्जाम पच्चीस का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा जाएगा उसको लेकर कंप्लीट जानकारी बताए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।